Hello everyone, greetings from doctor Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सबाइना के बारे में, Sabina Homeopathic Medicine के बारे में और उसके यूजेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, सबाइना एक प्लांट किंगडम से आने वाली मेडिसिन है जिसके किंगडम का नाम है कॉनिफर। तो फ्रेंड, जो Sabina Homeopathic Medicine है इसकी रूट्स को पहले लेकर के एबॉर्शन के लिए यूज़ किया जाता था। पुराने टाइम्स में इसके रूट्स को लेकर एबॉर्शन को इंड्यूस किया जाता था, किस क्योंकि इसके अंदर कुछ एबॉर्टिफिकेंट प्रॉपर्टीज़ भी होती थी। वैसे तो ये प्रिडोमिनेंटली एक फीमेल रेमेडी है, लेकिन मेल्स के भी कई सिम्टम में यूज़फुल होती है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो सबके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अगर आप मेल हैं, आप फीमेल हैं, सारी इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ शेयर करूंगी ये आप सबके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। पहले हम बात करते हैं कि क्या सिम्टम्स देख करके इस मेडिसिन को लिया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट सिम्टम जो पूरी मेडिसिन में रन करता है वो है इनटॉलरेबल टू म्यूजिक। पेशेंट को म्यूजिक बिल्कुल पसंद नहीं होता है। जब हम केस टेकिंग करते हैं, स्पेशली फीमेल्स की अगर मैं बात करूँ, तो जो केस टेकिंग करने के टाइम पे फीमेल्स बताती हैं कि घर में जब भी तेज़ म्यूज़िक चलता है तो मुझे बहुत घबराहट सी होती है, पाल्पिटेशन होता है, कान के आगे एक अजीब सी सेंसेशन होती है। मैं बच्चों से बोल देती हूँ कि बिल्कुल म्यूज़िक बंद कर दें या बिल्कुल वॉल्यूम को कम कर दें। तो एक इंपॉर्टेंट सिम्टम कि म्यूज़िक बिल्कुल पसंद नहीं होता है, अजीब सी घबराहट सी होती है, एंग्जाइटी होती है, पाल्पिटेशन होता है। तो एक इंपॉर्टेंट सिम्टम पूरी मेडिसिन में रन करता है। सिम्टम्स कोई भी होंगे लेकिन ये चीज़ ज़रूर पूरी मेडिसिन में पाई जाएगी। इसके अलावा दूसरा इंपॉर्टेंट सिम्टम इसमें यह होता है कि पेशेंट को गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, हमेशा गर्मी में लगता है, बहुत जल्दी उसको पसीना आ जाता है और हमेशा चाहता है कि वो खुली खुली जगह में रहे। तो इसीलिए जहाँ पे भी बैठता है विंडोज़, डोर सब कुछ ओपन करके रखता है। बंद कमरे में रहने में उसको घुटन सी महसूस होती है। तो ये दोनों सिम्टम्स को ध्यान में रखते हुए पूरे बाकी सिम्टम्स के बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसको किस में लेना चाहिए। तो इसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन हो जाती है जहाँ पर फ्लूइड लॉस होता है। फ्लूइड लॉस यानी कि ब्लड का लॉस या सीमेन लॉस। फ्लूइड लॉस में सबसे पहले हम बात करेंगे ब्लड लॉस के कौन कौन से सिम्टम्स में इसको ले सकते हैं। तो अगर फीमेल्स के अंदर ब्लड लॉस हो रहा है, चाहे वो पीरियड्स बहुत ज़्यादा हैवी हो रहे हों या बार बार एबॉर्शन हो रहा हो, ये दोनों सिम्टम्स में बहुत अच्छा काम करती है सबाइना, या यूं कहें कि सबसे बेहतरीन काम करने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन है। जो लड़कियां जिनको पीरियड जल्दी स्टार्ट हो जाते हैं, मीनार्की जल्दी हो जाती है, या यूँ कह सकते हैं कि अर्ली प्यूबर्टी स्टार्ट हो जाती है, उनके केसेस में भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल मेडिसिन है। इसमें जो गर्ल्स होती हैं उनको शुरुआती पीरियड्स बहुत हैवी आते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, इवन कई बार जो पीरियड्स होते हैं काफ़ी लंबे चलते हैं, तो ऐसे केसेस में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो जाती है। इसके अलावा जो पीरियड्स होते हैं अगर बहुत ज़्यादा दर्द के साथ होते हैं, डिसमेनोरिया जिसको बोला जाता है, तो ऐसे केसेस में भी सबाइना यूज़फुल हो जाती है।
एक इंपॉर्टेंट सिम्टम ये होता है कि पीरियड्स खत्म होते हैं, अगले पीरियड आने वाले हैं 10 दिन 15 दिन के बाद, बीच में भी 2-3 दिन आपको पीरियड्स आ जाते हैं या ब्लीडिंग हो जाती है, जो कि स्पॉटिंग भी हो सकती है या हैवी भी हो सकती है, जिसको मेटोरेजिया बोलते हैं। तो मेटोरेजिया के केसेस में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाती है, जिसमें पीरियड्स जो है बिल्कुल डेट से बीच में आ जाते हैं, तो उस, उस कंडीशन में भी इसको दे सकते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट सिम्टम है जिसमें आप इस मेडिसिन को दे सकते हैं, वो है एबॉर्शन। तो एबॉर्शन के लिए अगर एबॉर्शन के बाद आपको तकलीफें आ रही हैं या एबॉर्शन बार बार होता है उसको रोकने के लिए, दोनों केसेस में बहुत ज़्यादा यूजफुल मेडिसिन होती है। जो फीमेल्स को एबॉर्शन हो चुके हैं, बार बार एबॉर्शन हो चुके हैं और अब उनके शरीर में बिल्कुल जान सी नहीं रहती है और हमेशा बैक की शिकायत बनी रहती है, बैक की शिकायत बनी रहती है, पीछे जो ये जो सैक्रम है, सैक्रम से लेकर प्यूबिस तक का पेन हमेशा आता रहता है, तो उन केसेस में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। या जिन फीमेल्स को बार बार एबॉर्शन हो जाते हैं, स्पेशली थर्ड मंथ में अगर एबॉर्शन होते हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा यूजफुल मेडिसिन हो जाती है। अगर हम बात करें सीपिया, सीपिया काफ़ी क्लोज आती है सबाइना के, तो सीपिया को हम देते हैं अगर 5 से 7 महीने के बीच में बार बार मिसकैरेज हो जाता हो। बहुत सारी फीमेल्स हैं जिनको किसी रीज़न के बिना ही 5वें और 7वें के बीच में एबॉर्शन हो जाता हो, तो उसमें हम देते हैं सीपिया। लेकिन अगर थर्ड मंथ में, मतलब जब तक प्लासेंटा का फंक्शन पूरी तरह से स्टार्ट नहीं हुआ है, उसके दौरान अगर उसके दौरान अगर अबॉर्शन हो जाता है तो उसमें हम सबाइना देते हैं। एक और मेडिसिन आती है जिसको हम बोलते हैं विबर्नस ओपुलस। इस मेडिसिन को देते हैं जब 8वें महीने में बार बार एबॉर्शन होने की हिस्ट्री होती है। तो होम्योपैथी में बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन जो हर सिम्टम के अकॉर्डिंग दी जाती हैं, तो इसी तरह से थर्ड मंथ में अगर एबॉर्शन होते हैं, बार बार होते हैं, तो उसमें हम सबाइना देते हैं। और अगर बार बार एबॉर्शन होने के कारण कमजोरी आती है तो उसमें भी हम सबाइना देते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें दिया जाता है अगर डिलीवरी के बाद जो प्लासेंटा है वो निकलता नहीं, तो प्लासेंटा को निकालने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल मेडिसिन है। इसके अलावा एक प्रॉब्लम होती है, इसको बोलते हैं यूट्राइन इन्वोल्यूशन। तो इसमें क्या होता है कि डिलीवरी के बाद जो यूट्रस होता है उसको नॉर्मल अपनी पोजीशन पे यानी कि पेल्विस में आ जाना चाहिए, जो कि एक एब्डोमिनल ऑर्गन बन जाता है ड्यूरिंग ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। लेकिन अगर देर तक जो यूट्रस है अपनी जगह पे नहीं आ पाया है, 40 दिन से ज़्यादा का समय बीत चुका है, तब उस केस में आपके इन्वोल्यूशन को जल्दी करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है। तो यूट्रस को सही पोजीशन पर ले आने के लिए, यूट्रस को एब्डोमिनल ऑर्गन से पेल्विक ऑर्गन फिर से बनाने के लिए सबाइना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है यूट्राइन प्रोलैप्स। यूट्राइन प्रोलैप्स के केस में जब उसको हमेशा ऐसा भार जैसा लगता है कि नीचे की तरफ कोई ऑर्गन गिरने वाला है और उसको सपोर्ट करना चाहती है, साथ के साथ उसको गर्मी बहुत ज़्यादा महसूस होता है, म्यूजिक अगेन उसको इंटॉलरेबल लगता है, तो ऐसे केसेस में भी हम सबाइना देते हैं।
फ्रेंड्स, फाइब्रॉइड एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन होती है और कई बार बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग का कारण बनती है। जिन लोगों को हैवी ब्लीडिंग होती है मोस्टली फाइब्रॉइड ही उसके रीज़न होते हैं, तो फाइब्रॉइड को हटाने के लिए भी साबाइना काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होती है। फाइब्रॉइड किसी भी तरह के हो सकते हैं, अगर बहुत हैवी साइज़ में है तभी भी काम करती है। तो कई बार ऐसा होता है कि फाइब्रॉइड के कारण पूरा यूट्रस ही निकाल देना पड़ता है और प्रॉब्लम वहाँ पर आती है अगर आपकी फैमिली कंप्लीट नहीं हुई है। फैमिली कंप्लीट नहीं हुई है तो आप यूट्रस को भी निकाल नहीं सकते हैं, हिस्टेरेक्टॉमी नहीं की जा सकती है। तो ऐसे केसेस में जब यूट्राइन के फाइब्रॉइड बहुत ज़्यादा है, उसके कारण आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं या उसके कारण आपको बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग होती है या बहुत ज़्यादा पेनफुल ब्लीडिंग होती है, तो ब्लीडिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे डिसमेनोरिया हो, चाहे मेटोरेजिया हो, चाहे मिनोरेजिया हो, हर केस में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट सिम्टम इसमें यह है कि ये लुकोरिया में भी काफ़ी अच्छा काम करती है। अब लुकोरिया में हमको क्या देखना है कि लुकोरिया में जो लुकोरिया होता है, जो डिस्चार्ज होता है, जो वाइटिश डिस्चार्ज होता है, काफ़ी ज़्यादा एक्रिड होता है और बहुत ज़्यादा बर्निंग करता है। तो खुजली बहुत ज़्यादा मचती है, जहाँ जहाँ से वो डिस्चार्ज निकलता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा खुजली मचती है, बहुत ज़्यादा एक्रिडिटी रहती है, इरिटेशन बहुत ज़्यादा मचती है। और ये लुकोरिया पीरियड्स के 10 दिन बाद अगर होते हैं तो उसमें सबाइना दी जा सकती है। इसके अलावा फ्रेंड्स ये दिया जा सकता है फिग वार्ड्स के केसेस में। फिग वार्ड्स यानी कि आपके शरीर पे छोटे छोटे से वार्ड्स बन गए हैं जिसमें छोटी सी एक, एक पेडंकल के थ्रू आपके स्किन पे अटैच है। तो फिग वार्ड्स के केस में जब आप देखेंगे कि जो उभरा हुआ पोर्शन वो बाहर की तरफ एक डंडी से लटका हुआ रहता है और उसमें बहुत ज़्यादा पेन रहता है, तो क्योंकि ये थूजा फैमिली से ही आता है, थूजा अगेन एक वार्ड्स के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन होती है, तो सबाइना भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है अगर बाकी के सिम्टम्स आपसे मैच होते हैं। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट सिम्टम की बात करते हैं, वो है गाउट। गाउट के केसेस में ये कब इंपॉर्टेंट मेडिसिन हो जाती है, जब आपके जो छोटे छोटी जो हड्डियां हैं, आपके छोटे बोन्स हैं, उसमें आपको पेन होता है और स्पेशली पैरों की छोटी छोटी हड्डियों में आपको पेन रहता है। तो एंकल के पेन में या आपके जो मेटाटार्सल्स हैं उनमें अगर पेन आपको रहता है तब ये मेडिसिन दी जा सकती है। जैसे कि अमोन फॉस भी एक इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जो कि गाउटी पेन्स के लिए दिया जाता है। एक और इंपॉर्टेंट सिम्टम जिसमें इसको दिया जा सकता है वो है मीनोपॉज। मीनोपॉज के केस में अगर फीमेल को बहुत ज़्यादा घबराहट होती है, म्यूज़िक बिल्कुल पसंद नहीं होता, शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है और पाल्पिटेशन होने लगता है, एकदम से उसको घबराहट सी होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी के साथ पसीना छूटता है और पसीना हटने के बाद वो थोड़ा सा नॉर्मल फील करती है। ये जो सारे सिम्टम्स मैंने बताए ये मीनोपॉज के सिम्टम्स होते हैं और साथ में अगर म्यूज़िक वाला पॉइंट आ जाता है तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर आपको सिर्फ सबाइना ही देनी है। तो सबाइना मीनोपॉज के केस में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेडिसिन होती है। इसके अलावा हम बात करते हैं मेल सिम्टम्स में, तो मेल सिम्टम्स में ये दिया जा सकता है गोनोरिया के केस में। अगर इसमें डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा होता है और जो डिस्चार्ज होता है अगेन बहुत एक्रिड होता है और जो प्रीप्यूस पार्ट होता है उसमें भी छोटे छोटे से वॉट्स बन जाते हैं जिसको हम विनीरियल वॉट्स बोलते हैं, तो उनके केसेस में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन होती है। इसमें जो मेल ऑर्गन की जो स्किन होती है उसको रिट्रैक्ट करना काफ़ी मुश्किल होता है और साथ के साथ डिज़ायर्स बहुत ज़्यादा बढ़े हुए होते हैं।
मेल्स और फीमेल्स दोनों के केसेस में, यानी निम्फोमेनिया के केसेस में सेक्सुअल डिज़ायर इंक्रीज्ड, अगर ऐसे सिम्टम्स मिलते हैं और बाकी के सिम्टम्स भी मैच करते हैं तब आप सबाइना दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इसके मोडालिटीज़ क्या होती हैं। तो मोडालिटीज़ में क्योंकि ये एक हॉट पेशेंट है, हमेशा उसको गर्मी लगती है, तो हमेशा इसको ठंडी चीज़ों से आराम मिलेगा। अगर वो बंद रूम में है तो कर्टन को खोलना चाहेगा, डोर को ओपन करना चाहेगा, विंडोज़ को ओपन करना चाहेगा और खुली हवा में रहना चाहेगा। अगर हम गाउट पेन्स की बात करें तो उसमें भी ठंडे पानी से धुलाई करके इसको आराम मिलता है, जैसे कि अमोन फॉस में होता है, और इसके साथ इसको चलने से आराम मिलता है। अगर हम बात करें एग्रेवेशन, तो इसको एग्रेवेशन होती है लाउड म्यूजिक से, चाहे वो घर में बज रहा हो या दूर म्यूजिक हो रहा हो, कान को बंद कर लेना चाहती है, चुपचाप लेट जाना चाहती है। इसके अलावा इसको गर्मी से दिक्कत होती है। गर्म कमरे में, अगर कम, कमरे में गर्मी है तो बार बार वो शावर लेना चाहती है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है अंदर से और गर्मी को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाती है। अब हम बात करते हैं इसकी कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन। तो इसकी जो कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन होती है वो है थूजा। तो सबाइना और थूजा को हम अल्टरनेटली भी देते रहते हैं। तो सबाइना देने के बाद आप थूजा दे सकते हैं, इससे सबाइना का इफेक्ट और अच्छा आएगा। अगर हम बात करें इसके एंटीडोट मेडिसिन, तो इसकी एंटीडोट मेडिसिन है पल्साटिला। पल्साटिला को आप तब दे सकते हैं अगर आपने सबाइना को लिया और उसके बाद आपके सिम्टम्स बढ़ गए, आपको किसी भी तरह की तकलीफ आने लगी, या आपने गलत पोटेंसी ले ली, या आपने गलत क्वांटिटी ले ली, या आपने ज़्यादा लंबे समय तक सबाइना को यूज़ कर लिया, तब आप पल्साटिला ले सकते हैं। ये इसके इफेक्ट्स को कम कर सकती है या आपकी जो भी सिम्टम्स हुए हैं उसको एंटीडोट कर सकती है। तो फ्रेंड्स, ये जो Sabina Homeopathic Medicine होती है ना सिर्फ फीमेल्स बल्कि मेल्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। सिम्टम्स आपको मैच करके लेने हैं। अब हम बात करते हैं कि इसके लेने का तरीका कैसा होना चाहिए। सबाइना को मोस्टली हम थर्टी पोटेंसी में देते हैं, लोअर पोटेंसीज ही रखते हैं। तो इसके लोअर पोटेंसी यानी थर्टी पोटेंसी को आपको लेना है, एक चम्मच पानी में तीन से चार बूंदें दिन में तीन बार आप ले सकते हैं। इसको लेने के बाद आधे घंटे तक आपको कुछ खाना पीना नहीं है। अगर आप किसी भी और बीमारी का ट्रीटमेंट ले रहे हैं तभी भी आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं, चाहे आप हाइपरटेंसिव हो चाहे आप डायबिटिक हो, तभी भी ये मेडिसिन आपके लिए पूरी तरह से सेफ है। लेकिन अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं और आप प्रेगनेंसी में हैं तब आप किसी डॉक्टर के सलाह से ही इस मेडिसिन को ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी Sabina Homeopathic Medicine के बारे में और उसके यूजेस के बारे में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी इस इन्फॉर्मेशन को शेयर करें। Wishing a very good health. Thanks for watching.